साल 2019 में जहांगीरपुरी में हुई एक हत्या के मामले में फरार चल रहे भगोड़े आरोपी को Delhi Police की क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार कर बड़ी सफलता हासिल की है। आरोपी शख्स हत्या के बाद से ही फरार चल रहा था। आरोपी शख्स की पहचान शहजाद के रूप में हुई है। दरअसल क्राइम ब्रांच के डीसीपी विचित्र वीर के अनुसार क्राइम ब्रांच में तैनात हैड कांस्टेबल नवल को आरोपी के बारे में गुप्त सूचना मिली थी। सूचना के आधार पर एसीपी विवेक त्यागी के सुपरविजन में इंस्पेक्टर सतीश मलिक के नेतृत्व में एसआई जितेंद्र माथुर, एएसआई बालकिशन, एएसआई अशोक, हैड कांस्टेबल नवल सिंह, हैड कांस्टेबल नितिन कुमार और महेश की टीम गठित की गई। टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर आरोपी शहजाद को गाजियाबाद से धर दबोचा। क्राइम ब्रांच के डीसीपी विचित्र वीर के अनुसार आरोपी शहजाद गरीब परिवार से ताल्लुक रखता है और वह बाउंसर का काम किया करता था। फरवरी 2019 में शहजाद ने अपने एक साथी वकील के साथ मिलकर एक युवक की हत्या कर दी थी। पुलिस ने आरोपी वकील को तो उसी समय पकड़ लिया, लेकिन शहजाद वहां से भाग निकला। जुलाई 2019 में शहजाद को भगोड़ा भी घोषित कर दिया गया। तब से ही पुलिस को शहजाद की तलाश थी और शहजाद लगातार अपनी लोकेशन को भी बदल रहा था। आखिरकार पुलिस ने इसमें लगातार टेक्निकल सर्विलांस और अपने लोकल इनपुट को खंगालते हुए पुलिस की सक्रियता से आरोपी को जेल भेजने का काम किया गया। दिल्ली से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.